ये आवाज़ यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी।
कुछ भी करूँगा, suppose I am open a browser, right? Browser के ऊपर कुछ भी यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, कोई भी वेबसाइट व्हाटएवर।
यहाँ पे ओके क्लिक कीजिए। एआई पोर्ट्रेट पूरा बैकग्राउंड रिमूव करेगा और आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं। रोटेशन करना है तो रोटेशन आप कर सकते हैं, इसका स्केल बढ़ाना है, कम करना है। दोस्तों हमारे एक रेगुलर व्यूअर है अनिल शर्मा जी, उन्होंने पिछले वीडियो में एक कमेंट करके हमें सवाल पूछा है। क्या सवाल है मैं बता देता हूं। उन्होंने कहा है सर आप जब आपकी कंप्यूटर स्क्रीन शेयर करते हो तो साइड में आपका फेस भी दिखाई देता है सर्कल में, वो आप कैसे करते हो? कोई वीडियो एडिटर सॉफ्टवेयर की मदद से कर सकते हैं या स्क्रीन रिकॉर्डिंग के टाइम पे ही आप करते हो? राइट, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ये आप सभी का भी सवाल हो सकता है। Thank you very much Anil Sharma ji, आपने ये सवाल पूछा और मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि अगर आप एक टीचर हो तो आप क्यूरियस होंगे जानने के लिए कि यार मैं भी ऐसा पढ़ाना चाहता हूँ, मेरी कंप्यूटर स्क्रीन दिखाई दे, साथ में साइड में सर्कल में मेरा फेस भी दिखाई दे। या फिर अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो तो भी आपको इसकी ज़रूरत होगी, आप स्टूडेंट हो या फिर कॉर्पोरेट एम्प्लॉय हो तो भी आपकी इसकी ज़रूरत होगी। जब आपको कोई मीटिंग्स वगैरह रिकॉर्ड करनी है वीडियो फॉर्म में तो उस टाइम पर आपको इसकी ज़रूरत होगी। तो ये कैसे करना है ये आज मैं बताने वाला हूँ। जी हाँ, ये कर सकते हैं आप एक वीडियो रिकॉर्डर या फिर Screen Recorder software और वीडियो एडिटर भी है वो, उस सॉफ्टवेयर की मदद से भाई कैसे करते हैं प्रैक्टिकली जानने के लिए इंटरेस्टेड हो तो ये वीडियो देखिए। उस सॉफ्टवेयर का नाम है Wondershare Democreator. Yes, you heard it right guys. इसे कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है, कैसे इसे इस्तेमाल करना है, ये प्रैक्टिकली मैं बताने वाला हूँ कि भाई मैं कैसे उस वीडियो रिकॉर्डर की मदद से अपनी स्क्रीन के साथ साथ अपना वीडियो भी सर्कल में रिकॉर्ड करता हूँ। यहाँ तक सर्कल में ही नहीं, अगर आप उसका बैकग्राउंड भी रिमूव करना चाहते हैं, कोई भी बैकग्राउंड है तो वो भी आप अच्छे से रिमूव कर सकते हैं उसके ए आई पोर्ट्रेट फीचर्स की मदद से। तो ऐसी ढेर सारी बातें इस वीडियो में होगी। अगर इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए। सीधी बात, नो बकवास। मैं सतीश, complete technology चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूँ। ये वीडियो शुरू करते हैं खास। तो दोस्तों जिस सॉफ्टवेयर की मैं बात कर रहा हूँ उसे डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। जैसे ही आप क्लिक करोगे उस लिंक पे, यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का Interface आएगा। ट्राई फॉर फ्री बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा और उसे बस डबल क्लिक करके रन करना है। डाउनलोडिंग इंस्टॉलेशन बहुत सिंपल है। आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल करोगे तो आपके सामने इंस्टॉल होने के बाद जब आप उसे रन करोगे तो कुछ इस तरह का Interface आएगा। मैंने पहले से डाउनलोड इंस्टॉल करके रखा है और आपके सामने जो Interface आ रहा है उसके बारे में जानते हैं। ये बहुत ही सिंपल Interface है, सामने दिखाई दे रहा है। अगर आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं वीडियो रिकॉर्डर यहाँ पे दिया है, और एडिट करना चाहते हैं तो वीडियो एडिटर यहाँ पे दिया है। ऑफकोर्स हम पहले रिकॉर्डिंग के लिए जाते हैं, जहाँ पे हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी देखेंगे, कैमरे के साथ रिकॉर्डिंग देखेंगे। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अब जब मैं क्लिक करूँगा तो फिर दूसरा एक विंडो मेरे सामने खुला है जहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको करनी है या कैमरा के साथ डायरेक्ट क्लिक करना है या खाली ऑडियो रिकॉर्ड करना है, कोई गेम आप खेल रहे हो उसको रिकॉर्ड करना है, वर्चुअल अवतार रिकॉर्ड करना है और वीडियो प्रेजेंटेशन, ऐसे ढेर सारे ऑप्शंस है। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, मेरी कंप्यूटर स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहता हूँ तो मैं स्क्रीन बटन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपको स्क्रीन बटन दिखाई दे रहा है।
जैसे मैं स्क्रीन बटन पे क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये पूरा स्क्रीन सेलेक्ट हो चुका है और नीचे एक टूल बार आ चुका है। भाई इस स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करना है सो यहाँ से कीजिए। साथ में मेरा कैमरा भी आप लोगों को दिखाई दे रहा है, राइट। साथ में मैं यहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ। And the beauty of this software कि भाई यार ये सारी चीज़ें आपको मिलती है इसमें कि जब आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो आपको लगता है कि साइड में आपका छोटा सा फेस या एक्सप्रेशन, फेशियल एक्सप्रेशन भी ऐड करने, तो एडिटिंग ऊपर से अलग सा करने के लिए बहुत मुश्किल होता है, बट ये सॉफ्टवेयर में होता है, राइट। मैंने बहुत सारे Screen Recorder देखे लेकिन उसमें ये चीज़ नहीं मिलती जैसे यहाँ पे आपको प्रॉपर मिल रहा है। अगेन ये जो आ रहा है ये मैंने सेटअप किया है सर्कल में, ये मैं साइज़ बढ़ा सकता हूँ, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, इसकी मैं साइज़ बढ़ा सकता हूँ, साइज़ कम करके रख सकता हूँ। और यहाँ पे इसे सर्कल की जगह आप रेक्टेंगल में रखना चाहते हैं, रेक्टेंगल में रखना चाहते हैं तो रेक्टेंगल में रखिए। और जहाँ पे भी इसको स्क्रीन के ऊपर रखना है, जितनी भी साइज़ का रखना है वो आपके ऊपर है। And not just that guys, इसमें एक ऑप्शन भी दिया है उन्होंने। यहाँ पे मेरा बैकग्राउंड मुझे रिमूव करना है तो ए आई पोर्ट्रेट पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे ओके क्लिक कीजिए, ए आई पोर्ट्रेट पूरा बैकग्राउंड रिमूव करेगा और आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं, राइट। सो इंटरेस्टिंग है, आपके ऊपर है। ये मिरर भी ऑप्शंस आप यूज़ कर सकते हैं, flip mirror, mirror activate, flip mirror, जैसे भी आपको चाहिए वो आप कर सकते हैं। तो मैं फ्लिप मिरर बंद कर देता हूँ, यहाँ पे मैं इसको सर्कल में लेता हूँ, ए आई वाला भी ऑप्शन बंद कर देता हूँ। ओके, तो इसे मैंने यहाँ पे रख दिया। याद रखिए ये एक इंटरेस्टिंग फीचर है इसका। अब अच्छा, जब मैं Screen Record करूंगा तो आपका कहना होगा कि यार एक स्क्रीन का अलग वीडियो चाहिए, क्योंकि कई बार हम स्क्रीन के इस पार्ट में कुछ बता रहे हैं तो यहाँ पे तो कैमरा आ रहा है, तो ये पार्ट पीछे हिडन हो जाएगा। तो ड्यूरिंग the recording आप इसे ऐसा ऊपर भी रख सकते हैं, ये भी उसकी खासियत है, आप ऊपर नीचे इसे रख सकते हैं। या फिर आपको एडिटिंग के टाइम पे चेंजेस करने हैं तो एक सेटिंग बताता हूँ, सिंपल है, ध्यान से देखिए। यहाँ पे सेटिंग बटन पे क्लिक करना है, ये सेटिंग्स ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। इसमें ये पहला ऑप्शन है कि भाई आप सिंगल ट्रैक रिकॉर्डिंग एक्सपोर्ट हो जाए, मतलब आपका screen as well as this, right, single track में आ जाए। लेकिन आप चाहते कि एडिटिंग के टाइम पे सब मल्टी ट्रैक आ जाए, आपका वॉइस अलग आ जाए, आपकी स्क्रीन अलग आ जाए और ये भी अलग आ जाए, ताकि अलग अलग ट्रैक पे ये चीज़ें रहेगी। तो मैं इसको स्क्रीन को मूव कर सकता हूँ कहीं पे भी एडिटिंग के टाइम पे। तो ये भी इसका बेनिफिट है जो कि जनरल में है, और जनरल में बाकी सारी सेटिंग्स है। इसके अलावा यहाँ पे फाइल कहाँ पे एक्सपोर्ट होनी चाहिए, वीडियो का क्या क्वालिटी आपको रखना है वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, वेबकैम का क्वालिटी क्या रखना है आप यहाँ पे देख सकते हैं, और कुछ शॉर्टकट कीज़ है जैसे स्टार्ट करना है, स्टॉप करना है, हाईलाइटर ऑन करना है तो कैसे। ओके, सो चलो ये सेटिंग्स मैंने आपको बता दी। माइक यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कौन सा माइक्रोफोन आपका कनेक्टेड है, राइट। मेरे केस में जो माइक्रोफोन कनेक्टेड है वो दिया है यहाँ पे मैंने। उसके बाद स्पीकर भी यहाँ पे दिया है, अगर आपको कोई मीटिंग्स रिकॉर्ड करना है टू वे कम्युनिकेशन तो सिस्टम साउंड भी रिकॉर्ड होना चाहिए, तो डिफॉल्ट सिस्टम साउंड जो है सिलेक्टेड वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाएगा। तो ये भी आप चेक रख सकते हैं। नहीं करना है आपको खाली वन वे कम्युनिकेशन आप ही बोल रहे हो तो ये वाला है। मीटिंग रिकॉर्ड करना है तो दोनों ऑन रखना ज़रूरी है, राइट। यहाँ पे वेबकैम दिया है, मेरा सिलेक्टेड है जो कि मेरे केस में ये है तो आ गया यहाँ पे। एंड अगेन मुझे फुल Screen Record करना है तो ये वाला चेक रहना चाहिए, फुल स्क्रीन, ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन है।
फुल Screen Record के लिए, और अगर कोई स्पेसिफिक विंडो है तो ये वाला। और उसके अलावा जो स्टार्टिंग स्क्रीन पे हमने ऑप्शन देखे थे ना कि भाई स्क्रीन, कैमरा, ऑडियो, गेम क्या रिकॉर्ड करना है, यहाँ से भी आप स्विच कर सकते हैं। फिलहाल तो मैं Record बटन पे क्लिक करके आपको आगे दिखाना चाहूँगा, राइट। मैंने यहाँ तक स्टार्ट किया, आगे Record बटन पे मैं क्लिक करता हूँ, रिकॉर्डिंग 3 2 1 गो स्टार्ट हो चुकी है रिकॉर्डिंग। मतलब अभी मैं यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ भी करूँगा, suppose I am going to open a browser, right, browser के ऊपर कुछ भी यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, कोई भी website, whatever I am doing over here, ये सब कुछ यहाँ पे क्या होने वाला है डायरेक्टली आप देख सकते हैं रिकॉर्ड हो जाएगा। अच्छा, मैं इस रिकॉर्डिंग के दौरान कुछ चीज़ें हाईलाइट करना चाहता हूँ, राइट। मैं सपोज कोई यूट्यूब चैनल पे हूँ, जैसे मेरा ही चैनल ओपन कर लेते हैं यूट्यूब पे जाकर, right, okay, so yes, Satish Dhawale मैं टाइप कर देता हूँ, ओके, एंड लर्न मोर ले लेते, चलो ठीक है। So right now I am on a learn more channel, तो मुझे कुछ चीज़ें हाईलाइट करनी है, जैसे इसके सब्सक्राइबर्स हाईलाइट करने, कुछ भी, तो यहाँ पे ये टूल बार आ जाता है। अच्छा, ये टूल बार आपको रिकॉर्डिंग में नहीं चाहिए तो वो स्टार्टिंग में एक ऑप्शन है सेटिंग में, वो भी आप कर सकते हैं जनरल में जाकर कि ये टूल बार नहीं दिखाई दे वहाँ पे, बट ठीक है, ये टूल बार रहना चाहिए, ट्यूटर के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे इसमें आपको पेन मिल रहा है, यहाँ पे आपको हाईलाइटर मिल रहा है, हाईलाइट पे क्लिक करें, कौन सा कलर लेना है वो ले लीजिए, और यहाँ पे हाईलाइटर ले लीजिए, कहाँ पे आपको करना है हाईलाइट, ये रहा इसको, राइट, इसके ऊपर आप हाईलाइटर घुमा लीजिए, जो भी हाईलाइट आपको करना है। इतना मुझे हाईलाइट करना था, अभी मैंने इस तरह से इसे ये कर दिया हाईलाइट। सो इस तरह से आप हाईलाइटर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, मुझे हाईलाइटर यहाँ पे नहीं चाहिए, सो what I do, मुझे इसको क्लीन करना है तो यहाँ पे क्लीन बटन दिया है। एंड उसके अलावा मैं रेक्टेंगल से चीज़ों को हाईलाइट करना चाहता हूँ तो मैं कलर ले लूँगा, रेक्टेंगल ले लूँगा, and I can go ahead and select this. Okay, not just rectangle, arrow भी आप यूज़ कर सकते हैं, select the arrow to, arrow ले लो यहाँ पे, एंड you can ना सिलेक्ट लाइक दिस। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे दिया, अगेन सिलेक्शन पे रखिए, क्लीन बटन पे क्लिक किया, अंडो दिया है यहाँ पे, इवन यहाँ पे आपको स्पॉटलाइट भी दिया है, इस पर आप क्लिक करोगे जब, ये देखिए स्पॉटलाइट, राइट, ओके, स्पॉटलाइट बंद कर देते, सिलेक्शन पे दोबारा क्लिक करते, राइट। इस टूल बार का इस्तेमाल आप कर सकते हैं यहाँ पे अलग अलग चीज़ों को हाईलाइट करने के लिए वगैरह वगैरह वगैरह। उसके बाद इसे मिनिमाइज़ करना तो मिनिमाइज़ कीजिए, यहाँ पे पेंसिल आ रहा है। इसके बाद इसे पॉज करना है, रिकॉर्डिंग को यहाँ पे रीस्टार्ट करना है और स्टॉप करना है तो आप यहाँ से स्टॉप कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे मैंने कुछ रिकॉर्ड कर लिया, मैं स्टॉप कर देता हूँ इसे। अब स्टॉप करने के बाद जब मैंने इसे स्टॉप किया, लेट मी गो अहेड, ये, ये वाला स्क्रीन आ जाता है बेसिकली। ओके, जैसे मैं स्टॉप करूँगा एडिटर ओपन हो जाता है गाइज, मेरा रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गया, एडिटर ओपन हो गया। अब क्या है, एडिटर के अंदर अगर आप इस पर्टिकुलर यहाँ पे देखोगे तो ये जो मैंने रिकॉर्डिंग किया है ये आ चुका है यहाँ पे import media, automatically editor open हो जाता है जैसे रिकॉर्डिंग हम स्टॉप करते हैं और यहाँ पे हमारी रिकॉर्डिंग आ जाती है। अच्छा, ये रिकॉर्डिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मतलब क्या, मैं इसको ड्रैग करूँगा नीचे टाइमलाइन पे, ये टाइमलाइन होता है, मैं उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा तो अब मुझे तीन ट्रैक मिल रहे हैं।
इंटरेस्टिंग है ना, तीन track, one two three, three track मिल रहे हैं। एक ट्रैक है मेरा ऑडियो का पहला ऊपर का, दूसरा ट्रैक है मेरा वीडियो का और तीसरा है स्क्रीन का, राइट। अगर आप ध्यान से देखो, मैं वीडियो वाले ट्रैक को सिलेक्ट करता हूँ, इस वीडियो पे क्लिक करता हूँ and now I can shift anywhere. मुझे लगता है कि यार इसकी साइज़ थोड़ी बढ़ानी चाहिए, इसको थोड़ा यहाँ पे रखना चाहिए, नीचे रखना चाहिए, जैसे चाहिए वैसे मैं इस वीडियो ट्रैक के साथ कर सकता हूँ, क्योंकि ये हमें अलाउ करता है। हमने वो ऑप्शन रखा था कि भाई सभी का अलग अलग ट्रैक आ जाए। तो अब मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ। गो, स्टार्ट हो चुकी है रिकॉर्डिंग। मतलब अभी मैं यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ भी करूँगा, suppose I am going to open a browser, right, browser के ऊपर कुछ भी यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, कोई भी। Okay, so now look at here, जो जो मैंने चीज़ें की थी वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो गई। इवन the highlights part जो हुआ था वो मैंने पढ़ाते समय जो हाईलाइट किया था वो भी आ गया है। And I can go ahead and select this. Okay, now okay, so got it. यहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं, आपको वॉइस में कुछ चेंजेस करना है, इस पर्टिकुलर बैकग्राउंड वाले स्क्रीन पे कुछ करना है जो कि हमारी बड़ी स्क्रीन है। इवन यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस उसके लिए दिए गए हैं, लाइक वीडियो के साथ क्या करना है, वीडियो का ब्राइटनेस वगैरह एडजस्ट करना है तो इस वीडियो को सिलेक्ट कीजिए, इसको स्केल है, रोटेशन करना है तो रोटेशन आप कर सकते हैं, इसका स्केल बढ़ाना है, कम करना है, everything that in order to do like editing का सब कुछ है यहाँ पे। एनिमेशंस भी यहाँ पे दिया है, वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वीडियो एडिटर है, इतना ही नहीं, इस वीडियो एडिटर में ढेर सारे लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे इफेक्ट आपको मिलते हैं, like templates, annotation, video effect, audio effects and all. Suppose example ले लो, मैं क्या करना चाहता हूँ, यहाँ पे कुछ वीडियो इफेक्ट्स ऐड करना चाहता हूँ, टेम्पलेट्स ऐड करना चाहता हूँ, तो भी यहाँ पे आप जाकर ये कर सकते हैं। तो मैं टेम्पलेट्स में जाता हूँ सपोज एग्जाम्पल के लिए, और टेम्पलेट्स में यहाँ पे मैं पहला ही कॉर्पोरेट रिपोर्टिंग टेम्पलेट ऐड कर देता हूँ। तो मैं इस टेम्पलेट को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके रख रहा हूँ, नए फ्रेम पे आ जाएगा। यहाँ पे गो, स्टार्ट हो चुकी है, टेम्पलेट आ चुके हैं। अब ये टेम्पलेट आने के बाद क्या करना है, इसमें आपको एडिट करना है इस टेम्पलेट में, और इसमें जाकर वीडियो डाल देना है। जब आप इसमें वीडियो डालोगे तो इसी पोर्शन में वीडियो आ जाएगा या इस पोर्शन में वीडियो आ जाएगा आपका जो भी है। तो मैं क्या कर देता हूँ, इसको सिलेक्ट कर चुका हूँ और I am going to drag a video in this template. तो उसके लिए माई लाइब्रेरी में जाऊँगा और मैं यहाँ पे वीडियो ड्रैग कर दूँगा। अब आप देखोगे इसमें वीडियो आ चुका है। यहाँ पे मेरा ये छोटा वीडियो और यहाँ पे बड़ा video, look at that. Go, start हो चुकी है रिकॉर्डिंग। दौरान कुछ चीज़ हूँ, okay, and learn more, look at that, right. तो इस तरह से ये पॉसिबल है। यहाँ पे एक वीडियो, यहाँ पे एक वीडियो आपको दिखाई दे रहा है, and this is the beauty of this particular thing, right. आप टेम्पलेट ले सकते हैं, मैंने एग्जांपल टेम्पलेट के लिए बताया। यहाँ पे टेम्पलेट में बहुत सारे टेम्पलेट्स है, एक एग्जांपल टेम्पलेट पे दिया, ऐसा स्क्रीन ले सकते हैं आप, ऐसा ले सकते हैं जहाँ पे अलग अलग दोनों वीडियोज़ पुट किए जाएंगे। सो, मैं बैक आ जाता हूँ यहाँ से, इस टेम्पलेट को डिलीट कर देता हूँ फिलहाल के लिए। आपको टेम्पलेट दिखाया था। उसके अलावा एनोटेशंस आप ऐड कर सकते हैं अपने इसमें। जैसे एनोटेशन में आपको लगता है कि भाई कोई एरो ऐड करना है, कोई शेप ऐड करना है, तो यहाँ पे ढेर सारे शेप्स एरोज दिए गए हैं, टेक्स्ट एनोटेशंस यहाँ पे दिए हैं। ये एरो एनोटेशन आपको चाहिए तो एरो के ऊपर यहाँ पे क्लिक कीजिए और ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए, तो ये एरो आ जाएगा। एरो की साइज जैसे आप चाहते हैं वैसे ला के रख सकते हैं। लुक एट there, ये सब कुछ यहाँ पे क्या होने वाला है, सो इस तरह से एरो एनोटेशंस भी यहाँ पे ऐड होते हैं। उसके बाद वीडियो इफेक्ट वीडियो इफेक्ट है जो कि आप वीडियो पे देना चाहते हो तो वीडियो इफेक्ट भी यहाँ पे एआई पोर्ट्रेट वीडियो है जिसमें ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। ग्रीन स्क्रीन इफेक्ट है, मिरर इफेक्ट है, बॉर्डर ओवरले है, मिरर इफेक्ट है। तो मिरर को मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप किया तो यहाँ पे देखिए वीडियो मिरर हो गया, राइट। आपको अलग सा करने की जरूरत नहीं। अंडू, ये मिरर इफेक्ट को मैंने ड्रैग किया एंड ड्रॉप किया, बस यहाँ पे आप देख सकते हैं मिरर आ चुका है। ओके, इसका भी रोटेशंस वगैरह आप कर सकते हैं पोजीशन। सो ये ऑप्शन है यहाँ पे आपको ब्लर वाला इफेक्ट ऐड करना है तो ब्लर वाला भी दिया है, basic blur, mosaic blur, you can go ahead and add it. Okay, उसके बाद ऑडियो इफेक्ट्स है, उस पर जाकर क्लिक करो। यहाँ पे ए I D noise है, मतलब आपके आवाज़ में कोई नॉइज़ है तो मेरे केस में तो मैंने माइक यूज़ किया, लेकिन नॉइज़ है तो वो भी रिमूव किया जाता है। voice changer इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, आप इस वॉइस चेंजर्स को अप्लाई करके देखिए, इस ऑडियो पे लाके ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए, आपको किसका आवाज़ चाहिए यहाँ पे दिए बहुत सारे लोग अलग अलग नाम है, आप उसका प्रीव्यू भी सुन सकते हैं।
Wondershare, creativity simplified.
Okay, अब ये क्या करेगा, बेसिकली मेरे ऑडियो के ऊपर ये इफेक्ट अप्लाई हो जाएगा कुछ ही सेकेंड्स के अंदर, राइट। तो आप अपने वॉइस को भी चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पे AI voice changer use कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सक्सेसफुली हो चुका है, आप देख सकते हैं, मैं प्ले करके सुनाता हूँ।
गो स्टार्ट हो चुकी है रिकॉर्डिंग। मतलब अभी मैं यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ भी करूँगा, suppose I am open a browser, right? Browser के ऊपर कुछ भी यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, कोई भी website, whatever I am doing over, ये सब कुछ यहाँ पे क्या
<laughs> इंटरेस्टिंग, मेरी आवाज़ लगी नहीं रही। अगर मैं इसे अप्लाई कर दूंगा तो you know that ये आवाज़ यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी। ये देखिए, and now look at there,
कुछ भी करूँगा, suppose I am open a browser, right? Browser के ऊपर कुछ भी यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, कोई भी website, whatever I am doing over, ये सब कुछ यहाँ पे क्या होने वाला है।
ये सब सब कुछ अलग हो गया है क्योंकि हमने वॉइस चेंज किया। And it is up to you, अगर आपको कोई आवाज़ लगानी है तो आप कर सकते हैं इसे। यहाँ पे कर्सर इफेक्ट भी है, आप कर्सर इफेक्ट कैसा रखना चाहते हैं। पैन एंड जूम भी है, बहुत बार एडिटिंग में हमें पैन एंड जूम की ज़रूरत पड़ती है, तो वो ऑप्शन यहाँ से जाकर आप पैन एंड जूम करना चाहते हैं एक स्क्रीन पे, तो सपोज मैं इस पे पैन एंड जूम करना चाहता हूँ इस स्क्रीन पे, तो मैं यहाँ पे क्लिक ड्रैग करूँगा। लेकिन इस पैन एंड जूम वगैरह या कुछ इफेक्ट स्पेशल स्क्रीन पे यूज़ करना है, मतलब मुझे यहाँ से यहाँ तक यूज़ करना है। जैसे अभी मुझे क्या करना है, पैन एंड जूम यहाँ पे कंट्रोल बी करूँगा मैं, पहले यहाँ पे मैं कर्सर रखूँगा, पहले इसका ब्रेक कर दूंगा, मतलब स्प्लिट स्क्रीन करूँगा, राइट क्लिक स्प्लिट, एंड यहाँ से यहाँ तक ही पैन एंड जूम चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, आगे कर्सर रख देता हूँ, राइट क्लिक करके यहाँ पे स्प्लिट करते हैं दोबारा, और ये बीच के स्क्रीन पे ही मुझे पैन एंड जूम चाहिए, तो मैं इसको सपोज ये वाला ले लेता हूँ। जूम कैसा होना चाहिए, जूम इन, तो इसको ड्रैग के ला के ड्रैग एंड ड्रॉप किया, तो अब देखिए मैं इसे प्ले करता हूँ।
हाईलाइट पे क्लिक करें, कौन सा कलर लेना है वो ले लीजिए, और यहाँ पे हाईलाइटर ले लीजिए। कहाँ पे आपको करना है हाईलाइट, ये रहा इसको, राइट। इसके ऊपर आप हाईलाइटर घुमा लीजिए, जो भी हाईलाइट आपको करना
Look at that, pan and zoom उसी पोजीशन में हो गया। इवन पैन एंड जूम को आपको ऑप्शंस भी आते हैं कि भाई कितना जूम कहाँ से करना है, कहाँ से शुरुआत करनी है, कहाँ तक होना चाहिए, ये आप एक्सटेंड कर सकते हैं इसके की फ्रेम्स एंड प्ले कीजिए।
ले लीजिए। कहाँ पे आपको करना है हाईलाइट, ये रहा इसको, राइट। इसके ऊपर आप हाईलाइटर घुमा लीजिए, जो भी हाईलाइट आपको करना है।
तो जनरली बाकी सॉफ्टवेयर में पैन एंड जूम करना बहुत दिक्कत होती है अगर आप एडिटिंग सीख चुके हैं थोड़ा बहुत तो, बट यहाँ पे एडिटिंग बहुत आसान बना दी है। जैसे इन दोनों कट के बीच में ट्रांजिशन ऐड करना है, या एक काम करते हैं दूसरा वीडियो, क्योंकि वो सेम वीडियो है तो इतना ट्रांजिशन आपको दिखाई नहीं देगा। तो मैं माई लाइब्रेरी में जाता हूँ, यहाँ से आउटपुट फोल्डर में से कोई भी एक मेरा वीडियो ले लेता हूँ और मैंने इस वीडियो को यहाँ पे रख दिया है, राइट। आप वीडियो भी ऐड कर सकते हैं आगे, ये तो एडिटर है तो आपको कर सकते हैं। और यहाँ पे एक वीडियो मैंने आगे ऐड कर दिया। इन दोनों के बीच में मुझे ट्रांजिशन चाहिए तो मैं ट्रांजिशंस पे क्लिक करूँगा और क्या ट्रांजिशन चाहिए वो आप डिसाइड कर सकते हैं। ये जो नेक्स्ट वीडियो है सिंपल रोल के साथ आना चाहिए, तो इन दोनों के बीच में ट्रांजिशन ला के रख देना है आपको, यहाँ पे ला के इस जॉइंट पे रख देना है प्रॉपरली और उसके बाद प्ले करके देखना है कैसे आएगा। देखिए, स्वागत है दोस्तों आप, look at that, look at that, स्वागत।
कुछ रिकॉर्ड मैंने कुछ रिकॉर्ड।
ओके, सो रिकॉर्ड कैसे आ, होता है, एडिट कैसे होता है, सारी आइडिया आ चुकी है और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है। अब इसमें इंटरेस्टिंग ऑप्शंस मैंने आपको बताया कि इसका एआई पोर्ट्रेट जो कि एआई का फीचर्स है बहुत बढ़िया है, बैकग्राउंड रिमूव करता है, उसे आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। And all these templates also, ये भी आपको ट्राई करना चाहिए। फाइनली वीडियो होने के बाद आप एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक कीजिए एंड एक्सपोर्ट पे यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट का नाम, आपको कौन से फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करना है वो भी दिया है। आप ढेर सारे फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ए हो गया, एम पी फोर हो गया, सब कुछ। आप टिकटॉक के लिए एक्सपोर्ट करना चाहते हैं या फिर आप यूट्यूब के लिए एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, आप यूट्यूब पे इसे अपलोड करना चाहते हैं, टिकटॉक पे, वीमियो पे, उस तरह से यहाँ पे दिया सेटिंग्स। एंड बाकी सारी सेटिंग्स है यहाँ पे एक्सपोर्ट की कि भाई आपको कौन से रेजोल्यूशन में एक्सपोर्ट करना है, यहाँ पे क्वालिटी कैसे रखनी है, मिडल, नॉर्मल और हाई क्वालिटी के साथ रखना है, और आप इसे एक्सपोर्ट करोगे तो भाई ये वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा। So this way you can record your own video and edit it guys. So this is the simplest software that I wanted to tell you कि रिकॉर्ड बटन पे बस क्लिक करो, जब आप रिकॉर्ड पे क्लिक करोगे आपको अपना यहाँ पे आ, वीडियो भी साथ में चाहिए, मतलब कैमरा भी एक्सेस चाहिए तो कैमरा भी एक्सेस हो जाता है। तो दोस्तों ये था मेरा वीडियो रिकॉर्डर या फिर वीडियो एडिटर आप बोल सकते हो, जिसकी मदद से ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, साथ ही में ये जो मैंने सॉफ्टवेयर यूज़ किया उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, याद दिला देता हूँ, वहाँ पे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। और फिलहाल वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट करके मुझे बता दीजिए कि भाई आपको किस तरह की वीडियो देखना पसंद है। आपकी कमेंट ज़रूर मैं पढ़ूंगा और उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। और साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर नए हो तो। राइट, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.